हरि ने जीव को समझावे के लिए चार रूप धरे। प्रथम तो आप जो है अवतार धारण करते हैं, परित्राणाय साधूनाम विनाशाय दुष्कृताम, और दूसरा गुरुन को रूप धारण करते हैं। तो गुरुन को रूप धारण करके उपदेश करते हैं कि भजन करो। तीसरा साधुन को रूप धारण करते हैं, कहते हैं गुरु आज्ञा करो, और तब कछु विश्वास होवे। <clears throat> तो गुरु ने हरि को भजन बतायो, साधु ने कही कि गुरु जी की आज्ञा पालन करो, आज्ञा माने पालन करे। और चौथो रूप है वाणी पोथी शास्त्र को। तो शास्त्र को वाणी पोथी को रूप धारण करवे दी हरिया में उपदेश कियो कि गुरुन की शरण जाए, साधुन को संग करे, शास्त्र को श्रवण करे, हरि को भजन करे। ये वाणी पोथी सारी चारों बात बताती हैं। तब ये चारों ही स्वरूप प्रेमी जनों एक ही जानो। हरि गुरु साधु ये सब समान हैं, वाणी भी इन्हीं को रूप है, जैसे तीन चना एक छोल का। ऐसे आचार्य महानुभाव और बताते हैं। श्री हरिदास।